हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? Welcome back to Job University. मैं प्रकाश। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ESIC SSO यानी सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर के पोस्ट में नोटिफिकेशन से लेकर Joining तक टोटल कितना टाइम लगता है। पिछली जो रिक्रूटमेंट हुई थी ये 2022 में हुई थी, 2022 में हुई थी। तो इसकी नोटिफिकेशन इलेवेंथ मार्च 2022 को रिलीज की गई थी और इसकी प्रीलिम्स एग्जाम इलेवेंथ जून 2022 को हुई थी। प्रीलिम्स की रिजल्ट 22 जून 2022 को आई थी, यानी कि बहुत फास्ट इसका जो प्रोसेस होता है ये देखने को मिला था। उसके बाद मेंस की अगर बात करें तो मेंस की एग्जाम 23 जुलाई 2022 को हुई थी, यानी कि रिजल्ट के लगभग एक महीने बाद एग्जाम हुई थी। एंड मेंस की रिजल्ट 2 अगस्त 2 अगस्त 2022 को रिलीज की गई थी। इसके बाद आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट देना होता है, तो कंप्यूटर स्किल टेस्ट और साथ ही साथ डिस्क्रिप्टिव टेस्ट देना होता है। 27 अगस्त 2022 को ये एग्जाम हुई थी। और ESIC SSO 2022 की जो रिक्रूटमेंट हुई थी इसकी फाइनल रिजल्ट सेकेंड नवंबर 2022 को रिलीज की गई थी। एंड इसके लगभग एक महीने बाद ही Joining मिल गई थी, यानी कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में सभी कैंडिडेट्स को Joining मिल गई थी। तो यहां से आप देख सकते हो लगभग नाइन मंथ्स में ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया था ESIC SSO की रिक्रूटमेंट का। इस बार की अगर हम बात करें 2023 में, तो इस बार एक्सपेक्टेड है फरवरी के एंड तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकती है ESIC SSO के पोस्ट में। तो पिछली जो रिक्रूटमेंट की अगर हम टाइमिंग ड्यूरेशन देखें तो उसके अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेड है कि इस बार भी eight to nine month nine months में पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो नवंबर तक, मैक्सिमम अक्टूबर या नवंबर एंड तक आपको फाइनल Joining मिल सकती है ESIC SSO के पोस्ट में। और ESIC SSO की जो जॉब है बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है। इसके रिगार्डिंग मैंने सेपरेट वीडियोस भी बनाई हुई है जिसमें मैंने जॉब प्रोफाइल के ऊपर, ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के ऊपर डिटेल में बात की है। तो उस वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां जाके इस जॉब के बारे में और नॉलेज ले सकते हो। सैलरी स्लिप वगैरह की भी आ, मैंने डाली हुई है वीडियोस, तो वो आप देख लेना, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और सैलरी काफ़ी अच्छी यहाँ मिलती है एंड जो जॉब प्रोफाइल रहती है बिल्कुल ऑफिसर ग्रेड वाली जॉब रहती है, तो जॉब प्रोफाइल भी काफ़ी अच्छी रहती है। अगर आप इस पोस्ट में इंटरेस्टेड हो तो अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो। नोटिफिकेशन फरवरी एंड तक एक्सपेक्टेड है, मे बी मार्च के फर्स्ट वीक तक आ सकती है, लेकिन नोटिफिकेशन डेफिनेटली रिलीज़ की जाएगी, तो इसकी तैयारी अच्छे से करना। और इस ESIC जैसे ऑर्गेनाइजेशन में आपको जॉब करने का मौका मिल रहा है, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, तो अप्लाई ज़रूर करना, तैयारी अभी से स्टार्ट कर दो। इससे रिलेटेड अगर आपकी और भी कुछ क्वेरी रहती है, कुछ कंफ्यूजन रहता है, इसके बारे में और कुछ जानना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.